नमस्कार, आप सुन रहे हैं The Bollywood Radio और मैं हूं आपके साथ आकाश। दोस्तों, आज के इस पॉडकास्ट में बात गुरुदत्त और आशा पारेख की और एक दिलचस्प किस्सा, और बात करेंगे उस फिल्म की भरोसा जिसमें गुरुदत्त और आशा पारेख दोनों साथ में नोटिस किए गए। बॉलीवुड की मशहूर एक्ट्रेस आशा पारेख ने अपने अंदाज और हिंदी फिल्मों से सिनेमा में जबरदस्त पहचान बनाई। आशा पारेख इन दिनों भले ही फिल्मी दुनिया से दूर हैं, लेकिन उनकी एक्टिंग की छाप दर्शकों के दिलों में आज भी मौजूद है और सालों साल यूं ही बनी रहेगी। आशा पारेख ने फिल्म भरोसा में एक्टर गुरुदत्त के साथ काम किया और इस फिल्म में दोनों की एक्टिंग को दर्शकों ने खूब सराहा। हालांकि अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने गुरुदत्त के बारे में बात करते हुए कहा था कि वो बच्चों जैसी हरकतें करते थे। और इतना ही नहीं, आशा पारेख और गुरुदत्त एयरपोर्ट पर ही काजू के बक्सों को लेकर लड़ने भी लगे थे। अब <laughs> ये सुनकर आप बड़े आपको हैरानी होगी, लेकिन ये बात सोलह आने सच है, क्योंकि इसका खुलासा खुद सालों बाद आशा पारेख ने अपने इंटरव्यू में किया। और गुरुदत्त से जुड़ा ये किस्सा खुद आशा पारेख ने एक इंटरव्यू में साझा किया और आशा पारेख ने गुरुदत्त के बारे में बात करते हुए कहा, भरोसा फिल्म में गुरुदत्त जी के साथ काम करने में काफी मजा आया। वो बिल्कुल बच्चों की तरह हरकतें किया करते थे। आशा पारेख ने गुरुदत्त से जुड़े किस्से को साझा करते हुए आगे कहा, शूटिंग के दौरान हमें किसी के घर पर दावत मिली थी। जब भरोसा फिल्म की शूटिंग हो रही थी तो किसी ने हमें इनवाइट किया था कि आप हमारे साथ खाने पर आइए, और उन्होंने हमारी मेज़बानी की, बढ़िया दस्तरखान लगाया, सब कुछ बहुत ही चौकस था। और हम जिनके घर गए उन्होंने हमें काजू के बड़े-बड़े बक्से दिए और गुरुदत्त जी उस दावत में आए नहीं थे। इनवाइट किए गए लेकिन पहुंचे नहीं। और मैं जब एयरपोर्ट पर पहुंची तो काजू के वो बक्से मेरे पास ही रखे थे, चूंकि उन्होंने बड़ी शिद्दत से, मोहब्बत से हमें बुलाया था, तो गुरुदत्त जा नहीं पाए, मैं चली गई। अब वो कहती हैं कि वो जो काजू के बक्से उन्होंने दिए थे वो मेरे पास थे। आशा पारेख आगे बताती हैं कि गुरुदत्त जी गुरुदत्त जी ने उन बक्सों को देख लिया कि मेरे पास है और मुझसे पूछने लगे कि तुम्हें दिया है तो मुझे क्यों नहीं दिया। मैंने कहा कि आप आए नहीं थे तो आपको कैसे दिया जाता। इस पर वो कहने लगे कि मैं एक लूंगा, लेकिन मैंने देने से इनकार कर दिया, आशा पारेख कहती हैं, और कहा कि मैं आपको ये बक्से नहीं दूंगी, चूंकि ये बक्सा मेरे लिए है, आप गए नहीं तो ये बक्सा आपको नहीं मिलेगा। आशा पारेख ने इंटरव्यू में आगे बताया कि वो इस बात को लेकर मुझसे एयरपोर्ट पर ही झगड़ा करने लगे जोर जोर से।
और इस बीच उन्होंने एक बक्सा उठाया और उसे लेकर एक तरीके से वहां से भागे। अब आप सोचिए कि गुरुदत्त ऐसा कर रहे हैं। इससे इतर आशा पारेख ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि वो काफी शरारती थीं खुद भी और को स्टार्स के साथ सेट पर प्रैंक भी किया करती थीं। और गुरुदत्त के बाद ऐसा ही एक किस्सा उन्होंने सुनील दत्त के बारे में सुनाया था कि आशा पारेख ने एक्टर सुनील दत्त की चप्पलें कुर्सी के पीछे छिपा दी थीं, जिससे सुनील दत्त साहब को नंगे पैर ही घर जाना पड़ा था। तो चुलबुली आशा पारेख भी अपने ज़माने में कम नहीं थी, ये इन किस्सों से साफ जाहिर होता है। लेकिन फिल्म भरोसा जिस की शूटिंग के दौरान ये किस्सा निकला जहां काजू के बक्सों को लेकर गुरुदत्त साहब और आशा पारेख में एक तरीके से नटखट झगड़ा हो गया। वो फिल्म थी भरोसा। भरोसा साल उन्नीस में आई थी और फिल्म का संगीत रवि ने दिया था, राजेंद्र कृष्ण ने गीतों के बोल लिखे थे और लता मंगेशकर ने गाया था वो दिल कहां से लाऊं, और सबसे पसंदीदा इस फिल्म का गीत माना गया। और कहानी बड़ी दिलचस्प थी। रौनक लाल एक अमीर आदमी रामदास का नौकर है जो किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित है और खुद को मरने के कगार पर मानता है। वो रौनक लाल को अपने छोटे बेटे बंसी, जिसके किरदार में गुरुदत्त साहब हैं, बंसी के देखभाल के लिए एक बड़ी रकम देता है। रौनक लाल अपनी पत्नी, बेटे और बंसी के साथ एक गांव में चला जाता है जहां वो बंसी को एक नौकर की तरह पालता है। बंसी सरल और नेकदिल है, जबकि रौनक लाल का बेटा दीपक हालांकि शिक्षा के लिए शहर भेजा गया था, वो एक अमीर आदमी की बेटी का पीछा करता है। बंसी को गांव की एक सुंदरी गोमती से प्यार हो जाता है और गोमती के किरदार में आशा पारेख हैं, लेकिन रौनक लाल उनकी शादी के रास्ते में बाधा डालने की कोशिश करता है। हालांकि नियत समय में सब ठीक हो जाता है। ये इस कहानी का लबलुआब है जिसमें आशा पारेख और गुरुदत्त साहब हैं, लेकिन फिल्में बन जाती हैं और किस्से छोड़ जाते हैं, किस्से जो हम आपको सुनाते हैं। सुनते रहिए The Bollywood Radio, सुनता है सारा इंडिया।